हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे इंग्लिश Word Braid की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Braid की हिंदी में मतलब है चोटी, लट, बेनी। चलिए कुछ एग्जाम्पल के जरिए इस Word की हिंदी में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, he straightened and give her a braid a flip. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है उसने सीधा किया और उसकी चोटी को एक फ्लिप दिया। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। The municipal golf links are on the Braid hills. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है नगर पालिका गोल्फ लिंक Braid हिल्स पर है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Students at the Pioneer Cadet School wore silver colour braid. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है पायोनियर कैडेट स्कूल के छात्रों ने सिल्वर कलर की चोटी पहनी थी। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Even the gold braid had been ripped off our heads. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है यहाँ तक कि हमारी टोपिया से सोने की चोटी भी काट दी गई थी। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Braid की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।